नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तों पस्तित हूं आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महतोपून जानकारी को ले करके जिहां आज का हमारा टोपिक है कि घुटनों के दर्द से कैसे छुटकारा पाएं होता क्या है कि जब घुटनों से चिकनाई खत्म हो यानि कि घुटनों में दर्द होता ही है एक उम्र के बाद जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है घुटनों में से चिकनाई खत्म होती जाती है फिर ये प्रोब्लेम स्टार्ट होती है कि दर्द होने लगता है इस दर्द से कैसे निजात पाया जाए ये बहुत ही बड़ी एक स समस्या है इसके लिए सबसे पहले तो जान लें कि स्टार्टिंग से ही अगर आप यंग हैं तो क्यार करें ध्यान रखें कि कभी भी खड़े हो करके पानी न पिए ताकि आप इस समस्या से बच सकें इसके अलावा पानी कभी भी लगातार कटकते हुए न पिए घूट- में लिया उसको घुमाया यानि कि उसमें लार अच्छे से मिक्स होने दिया मूँ का स्टार्च फिर इसके बाद उसको निगला ऐसा नहीं बहुत सारे लोग है जो पानी लेते हैं बाहर से आएंगे या कहीं से भी पानी पिना है तो उपर बोटल में लगाया या फिर ग्ला से बचना चाहते हैं तो यह सबसे अच्छी टिप्स है आपके लिए कि आप पानी सही धंग से पिए इसके बाद अगर घुटनों में दर्द हो ही गया है तो आई हम आज एक कुछ ऐक ऐसी और श्रधियों के बारे में बता रहे हैं जिनके सारे आप घुटनों की चिकनाई क को पुनह वापस पा सकते हैं मान लिजे अगर घुटनों की चिकनाई खत्म होई हो और जोणों के दर्द में किसी भी प्रकार की दवा से आराम नहीं मिल रहा हो तो ऐसे लोग हर सिंगार यानि की पारिजात पेंड के बारह पत्तों को कूट कर एक गलास पानी में उबाल ल जब पानी का एक चोथाई भाग बच जाए इसका कहने का हमारा मतलब है कि आपको पानी को उतनी देर तक उबालना है उस पत्ते को कि पानी तीन भाग जल जाए एक भाग बच जाए इसके बाद आपको बिना छाने ही ठंडा करके इसे पी जाना है नब्बे दिन में चिकना पूरी तरह से वापस बन जाएगी आपके घुटनों की अगर कुछ कमी रह जाए तो आप एक महीने का अंतर दे करके फिर से 90 दिन तक इस क्रम को दोहराएं निश्चित ही लाव की प्राप्ति होगी ध्यान रखें कि 90 दिन प्रयोग करने के बाद फिर कंटीनिव न करें नही इसलिए 90 दिन आप एक बार प्रयोग करें अगर ठीक ना लगे कि आप भी पूरा कंप्लीट ठीक नहीं हुआ तो फिर एक महीने का गैप दे दें एक महीने बाद फिर से आप 90 दिन के लिए इस क्रम को अपनाईए आप देखेंगे कि आपके घुटनों का दर्द जो है धीर गायब हो गया तो दोस्तों ये थी आज के हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बहत ही महत्तो पून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों